नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और ल-, पिछले कुछ लास्ट वीडियो से मैं बता रहा हूं कि कुंडली कैसे देखें। जब भी आपके पास कोई कुंडली आती है या आपसे कोई प्रश्न पूछा जाता है तो आपको कुंडली में कैसे जांच करनी है उसकी, और कुंडली में सर्वप्रथम आपको क्या-क्या देख, तो कुंडली में सर्वप्रथम क्या-क्या देखना है इसके बारे में तो मैं आपको पुरानी जो चार वीडियो मेरी हो चुकी हैं उसके बारे में मैं आपको बता चुका हूं, तो उसको आप एक बार जरूर देख लीजिए उन वीडियोस को, उससे आपको काफी सफलता मिलेगी यह देखने में कि जब कुंडली आपके सामने आ जाती है। अक्सर हम लोग ब्लैंक हो जाते हैं, जब कुंडली हमारे सामने आ जाए तो हम समझ नहीं पाते कि हम इस कुंडली में क्या-क्या, तो उसको समझने के लिए बहुत जरूरी है कि कुंडली में हम लोग क्या-क्या देखें। तो उसके लिए आपको ध्यान रखना पड़ेगा पॉइंट्स। अब क्या-क्या पॉइंट्स है देखिए, सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और है, जो पीछे पढ़ाए हैं चार वीडियोस में उनको तो ध्यान रखना है, उनके बाद ये पांचवा पार्ट है जिसके अंदर मैं आपको बता रहा हूं। इसमें आपको क्या देखना है, इसमें आपको देखना है कि नैसर्गिक रूप से ग्रह जो है वो कैसा है। आपको ग्रहों को समझना कि जो भी ग्रह है जिसके बारे में भी आप बात कर रहे हो, सबसे पहले तो आप ये देखो, जैसे आप शनि के बारे में देख रहे हो तो शनि के बारे में सबसे पहले यह चेक करो कि नैसर्गिक रूप से वो ग्रह कैसा है, शुभ है या अशुभ। हम जानते हैं कि नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह हमारे कौन-कौन होते हैं, गुरु शुक्र होते हैं, और चंद्रमा और बुध कंडीशन के साथ शुभ होते हैं। बुध अगर अकेला हो तो शुभ होता है और चंद्रमा पक्ष बली हो तो शुभ होता है। और इसी प्रकार से नैसर्गिक रूप से अशुभ ग्रह जो होते हैं वो सूर्य होता है, मंगल होता है, शनि होता है, राहु और केतु। तो ये हम लोगों को आइडिया लग गया। अब हमें जो आइडिया लगा तो पहले तो हमें ये देखना है कि जिस भी ग्रह की बात कर रहे हैं, जिस ग्रह की परीक्षण करना चाह रहे हैं या जिस ग्रह से परीक्षण करना चाह रहे हैं वो नैसर्गिक रूप से कैसा है। जैसे हमने कुंडली में देखा कि भाई शनि की दशा चल, तो पहले शनि ग्रह को परख लो कि ये नैसर्गिक रूप से कैसा है, ये शुभ ग्रह है या अशुभ ग्रह है। अभी भूल रहे हैं कि कुंडली में शुभ है या अशुभ, कुंडली में शुभ अशुभ तो बाद में देखेंगे, पहले तो नैसर्गिक रूप से शुभ या अशुभ देखें। तो पहले ये चेक करेंगे कि जो शनि ग्रह है जिसकी दशा चल रही है वो नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह है या अशुभ, वो चेक कर लेंगे। फिर उसके देखेंगे कि नैसर्गिक रूप, नैसर्गिक रूप से उसके मित्र शत्रु कौन कौन है, शनि के मित्र कौन है, शत्रु कौन है। ये नैसर्गिक रूप से मैत्री तो हम लोग जानते ही हैं, पढ़ते हैं, नहीं हो तो चार्ट अपने पास हमेशा रखिए और उस चार्ट से आप देख सकते हैं कि कौन मित्र हैं कौन शत्रु हैं। फिर यह भी ध्यान रखिए कि नैसर्गिक रूप से स्वतंत्र कारकत्व क्या है। ये मेरा कहने का मतलब क्यों, ये इसलिए है कि सपोज कीजिए किसी मनुष्य की मंगल की दशा चल, आपके सामने वो कुंडली लेकर आया और आपने देखा कि मंगल की दशा, तो पहले तो आपने मंगल को परखा, मंगल को देखा कि मंगल जो है वो नैसर्गिक रूप से अशुभ ग्रह है, वो तो चेक कर लिया आपने। फिर आपने देखा कि मंगल के मित्र कौन है, शत्रु कौन है, वो भी आपने चेक कर लिया। अब आप चेक करेंगे कि मंगल के स्वतंत्र कारकत्व क्या, तो मंगल का स्वतंत्र कारकत्व है एनर्जी देना, पराक्रम देना, बल देना, चोट फेंट लगना, वो भी मंगल का स्वतंत्र कारकत्व है। तो मंगल की दशा में चोट फेंट इंसान के लग सकती है, चाहे मंगल कितना ही अच्छा प्लेस्ड क्यों ना हो, क्योंकि मंगल का वो स्वतंत्र कारकत्व, इसलिए स्वतंत्र कारकत्व को समझना आपको बहुत जरूरी है। इसी प्रकार से शनि, शनि की दशा है, शनि के स्वतंत्र कारकत्व क्या है? थोड़ा धीरापन, थोड़ा धीमापन, थोड़ा आलस्य, कर्मठता भी आती है अगर शनि बहुत अच्छा प्लेस्ड हो, बहुत अच्छा कुंडली के अंदर हो तो हो सकता है कि शनि की दशा में आपको, या शनि दुख का कारण भी है, तो हो सकता है कि शनि की दशा आपकी चल रही हो तो आपको छोटे मोटे माइनर हेल्थ इश्यूज हो, या आपका धन आता है तो वो रुक रुक के आए, ये पॉसिबिलिटी है क्योंकि शनि के ये कारकत्व है। तो यह भी देखना आपको जरूरी है कि जिस ग्रह की दशा चल रही है वो ग्रह नैसर्गिक रूप से शुभ है या अशुभ है, उसके कौन मित्र हैं, उसके कौन शत्रु हैं, वो नोट कर लीजिए। फिर देखिए कि नैसर्गिक रूप से उसके स्वतंत्र कारकत्व क्या है, क्योंकि उनका फल भी वो आपको अपनी दशा में देगा। फिर देखिए कि नैसर्गिक रूप से काल पुरुष की कुंडली में किस स्थान का स्वामी। काल पुरुष की कुंडली को हम जानते हैं जो नंबर एक से स्टार्ट होती है, मेष लगन की कुंडली होती है काल पुरुष की कुंडली, तो वहां जरूर ध्यान रखें, उसका बहुत इंपॉर्टेंट। आप कह रहे हैं काल पुरुष कुंडली की ध्यान रखिए, ऐसा क्यों? कुंडली वही क्यों ना ध्यान में रखें जो कुंडली हमारे पास आई है, वो तो रखनी रखनी। अब हमने उस कुंडली में देखा कि भैया शनि की दशा, तो शनि के स्वतंत्र कारकत्व हमको मालूम है। पहले तो हमको ये मालूम है कि शनि जो है वो नैसर्गिक रूप से अशुभ ग्रह, नंबर एक। नंबर दो, हमें ये मालूम है कि शनि के कारकत्व हैं दुख देना, धीमापन करना, ये शनि के कारकत्व है। छोटी मोटी बीमारी देना, ये शनि के कारकत्व है। तो शनि की दशा में ये चीज तो होंगी होंगी, तो ये तो हम उस जातक से बोल सकते हैं कि भाई आपको इस तरह की परेशानी हो सकती है, छोटे मोटे हेल्थ इशू हो सकते हैं, आपका पैसा रुक रुक के आ सकता है, आपके अंदर थोड़ा आलस्य हो सकता है, तो ये ध्यान आपको रखना कि आप ये चीजें आलस्य वगैरह त्याग। फिर देखना है कि नैसर्गिक रूप से शनि काल पुरुषी कुंडली में किस भाव का स्वामी। अब काल पुरुषी कुंडली जो होती है वो मेष लगनी कुंडली होती है, तो उसमें शनि होता है दसवें और ग्यारहवें भाव का, कर्म भाव का और आय भाव है, वृद्धि भाव का स्वामी। तो ये भी ध्यान रखना है कि शनि जहां बैठता है वहां का नुकसान नहीं करता। क्यों? क्योंकि शनि काल पुरुषी कुंडली में आय भाव का स्वामी है, वृद्धि भाव का स्वामी। तो शनि कुंडली में, आपकी कुंडली में जो भी कुंडली आपकी हो या जातक जो भी कुंडली आपको दिखाने आया हो, तो जिस भाव में बैठा है शनि उस भाव का नुकसान नहीं करेगा, क्योंकि वो काल पुरुषी कुंडली में वृद्धि भाव का स्वामी है। तो वो वाले गुण भी वो अपने साथ लेके आता है, अपने स्वतंत्र कारकत्व लेकर आएगा और वो गुण भी लेकर आएगा जो गुण उसको भाव मिले हैं काल पुरुष की कुंडली में, उनके अनुसार भी वो गुण लेकर आएगा। मान लो बुध है, अब बुध की दशा है तो हमने देखा कि बुध नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह है, कोई बात ठीक है। फिर देखा कि बुध के मित्र कौन है, शत्रु कौन है, नोट कर लिया। बुध के स्वतंत्र कारकत्व क्या है साहब, वो नोट कर लिया। वाणी आपकी, कम्युनिकेशन आपका अच्छा हो सकता है, वाणी का कारक है बुध, त्वचा का कारक है बुध, कार्यक्षमता का कारक है बुध, वर्क एफिशिएंसी का, आपकी वर्क एफिशिएंसी बढ़ सकती है या घट सकती है बुध की स्थिति के अनुसार। तो जो भी बुध के कारकत्व में बुद्धि का कारक है, बुध पढ़ाई का कारक, बुध किसी भी भाव में बैठा हो, जब बुध की दशा आती है तो इंसान पढ़ाई करना शुरू कर देता है, उसका पढ़ाई में मन लगना शुरू। ये कभी ध्यान रखिएगा आप, किसी भी किसी भी घर में बुध क्यों ना बैठा हो और बुध की दशा आ गई तो आप उससे कह सकते हैं कि अब आप पढ़ाई करें। लेकिन एज का ध्यान भी देना आपको बहुत जरूरी है। आप साठ साल की एज में किसी से कह रहे हैं पढ़ाई करेंगे, ठीक है पढ़ाई कर सकता है वो तो किसी और चीज की, ज्योतिष शास्त्र पढ़ रहा है, कोई और विद्या पढ़ रहा है, तो इस तरह की पढ़ाई वो कर सकता है कि भाई अगर आप कोई चीज ऐसी पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं, आपकी दशा बुध की दशा है तो आप कर सकते हैं। और बचपन में आती है, चौदह पंद्रह साल की उम्र में आती है तो पढ़ाई बच्चा कर ही रहा होता है, फिर तो हम कह ही सकते हैं कि बच्चा आप पढ़ाई करेगा, अब अच्छी पढ़ाई करेगा क्योंकि बुध की दशा। फिर बुध की दशा आई है तो जातक को छोटी मोटी बीमारी भी हो सकती है, उसको छोटा मोटा ऋण भी लेना पड़ सकता है, उसके शत्रु भी हो सकते हैं। ऐसा क्यों? बुध तो शुभ ग्रह है, वो तो वो ऐसा क्यों दे रहा है वो? क्योंकि बुध काल पुरुषी कुंडली में तीसरे और छठे भाव का स्वामी, बुध काल पुरुषी कुंडली में जो मेष लगनी कुंडली है उसमें तीसरे और छठे भाव का स्वामी होता है और छठा भाव में उसकी मूल त्रिकोण राशि होती है जो कि है रोग का, ऋण का, शत्रु। तो बुध अपनी दशा में रोग भी दे सकता है, शत्रुता भी दे सकता है, ऋण भी दे सकता है। आप लोन ले सकते हैं, आपके ऊपर कोर्ट केस भी हो सकता है। तो देखिए कितना फर्क पड़ता है उसके स्वतंत्र कारकत्वों से और काल पुरुषी कुंडली के कारकत्व। ये अक्सर हम भूल जाते हैं। बुध की दशा आ गई, हम सोचते हैं कि भाई कोर्ट केस क्यों हो गया, बुध की दशा में तो कोर्ट केस नहीं होना चाहिए था, छठा भाव तो एक्टिव ही नहीं है, छठा भाव तो एक्टिव ही नहीं है तो कोर्ट केस कैसे होगा। लेकिन आप हम ये नहीं ध्यान दे रहे कि जिसकी दशा है वो काल पुरुषी कुंडली में छठे भाव का स्वामी, इसलिए कोर्ट केस हो गया। तो ये भी ध्यान रखना जरूरी है कि जिस ग्रह की दशा के बारे में हम बात कर रहे हैं उसके स्वतंत्र कारकत्व तो क्या है, नैतिक रूप से शुभ अशुभ है, काल पुरुषी कुंडली में किन स्थानों का स्वामी, फिर तात्कालिक रूप से किस स्थान को प्राप्त, तात्कालिक रूप से मतलब जो कुंडली है उसमें किन स्थानों को स्वामी है। कुंडली तो अभी किसी भी लगन की हो सकती है, हो सकता है मेष लगन की हो, हो सकता है वृषभ लगन की हो, हो सकता है कुंभ लगन की हो, हो सकता है मीन लगन की हो। तो जो भी लगन की कुंडली आपकी है उस कुंडली में उस ग्रह को जिसकी दशा चल रही है उसको किस स्थान का स्वामित्व प्राप्त, मान लो सूर्य की दशा चल और आपकी कुंडली वृषभ लगन, तो सूर्य किन भाव का स्वामी हुआ आप लगा सकते हैं, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, यानी छठे भाव में का स्वामी हुआ सूर्य, क्योंकि दूसरे भाव में कौन सी राशि आएगी दो नंबर, तीसरे भाव में आएगी राशि तीन नंबर, चौथे भाव में आएगी राशि चार नंबर। मेष लगन की कुंडली हो तो एक नंबर पहले भाव में, दो नंबर दूसरे भाव में, तीन नंबर तीसरे भाव में, चार नंबर चौथे भाव में, पांच नंबर पांचवें भाव में। तो काल पुरुषी कुंडली में सूर्य क्या हुआ आपका पांचवें भाव का स्वामी। इसी प्रकार वृषभ लगन की कुंडली हो तो पहली राशि आएगी दो नंबर पहले भाव में, तीन नंबर आएगी दूसरे भाव में, चार नंबर आएगी तीसरे भाव में, पांच नंबर आएगी चौथे। इस प्रकार सूर्य चौथे भाव का स्वामी, तो सूर्य चौथे भाव का स्वामी। तो ये भी हमें ध्यान देना है कि सूर्य इस कुंडली में कौन से भाव का स्वामी और कालपुरुषी कुंडली में किस भाव का स्वामी है, वो तो हमें ध्यान देना ही देना है। तो सूर्य चौथे भाव में बैठा है तो क्या सूर्य नुकसान करेगा? क्या सूर्य की आदत है सेपरेटिव इफेक्ट देने की? क्या सूर्य आपको घर से दूर भेजने की कोशिश करेगा? क्या करेगा सूर्य? लेकिन साइड बाय साइड आपको यह भी देखना है कि पंचमेश होके सूर्य चौथे में बैठा है। पंचमेश कहाँ का? काल पुरुष का। काल पुरुष कुंडली का पंचमेश होके चतुर्थ में भाव में बैठा हुआ है, यानी पंचमेश केंद्र में गया तो पंचम भाव की तो वृद्धि होगी, चतुर्थ भाव की वृद्धि भी होगी। पढ़ाई में बच्चा होशियार होगा, एकेडमिक क्वालिफिकेशन हम लोग देखते हैं इस भाव से, उसके अंदर बहुत होशियार होगा। लेकिन सूर्य एक अक्रूर ग्रह है, अशुभ ग्रह है नैसर्गिक रूप से, तो उसके कारकत्व भी जाएंगे। तो हो सकता है चौथे भाव से जो माता को देखते हैं तो जीव को हानि हो, माता को स्वास्थ्य में परेशानी हो सकती है। तो इस तरीके से हम लोगों को कुंडलियों को जांचना है, उस कुंडली में उस ग्रह को किन भावों का स्वामित्व प्राप्त है और काल पुरुषी कुंडली में उस ग्रह को किन भावों का स्वामित्व प्राप्त है, दोनों को मिक्स करके ही आप जब निकालेंगे तब आपको पता चलेगा कि रिजल्ट कैसा निकल कर आता। फिर देखना है कि तात्कालिक रूप से वो ग्रह किस स्थान, अच्छे स्थान में है तो अच्छी फल मिलेंगे। अच्छे स्थान मीन्स के छठे आठवें बारहवें स्थान में तो नहीं है। अगर छठे आठवें बारहवें स्थान में चला गया तो जिस ग्रह का स्वामी है जिस घर का स्वामी है उस घर की हानि होगी, उस भाव की हानि होगी। ये तो हम जानते ही हैं कि किसी भी भाव का स्वामी अगर छठे आठवें बारहवें भाव में चला गया तो उस भाव की हानि, या छठे आठवें बारहवें भाव का स्वामी किसी भी भाव में आ जाए तो उस भाव की हानि होती है, ये हम जानते हैं। तो हमको ये भी ध्यान रखना है कि तात्कालिक रूप से वह किस, किस स्थान में बैठा, जिस ग्रह की दशा है वो कौन से स्थान में है, केंद्र में है, त्रिकोण में है, दूसरे में है, छठे में है, आठवें में है या बारह। फिर ये भी देखना है कि उसे कौन से ग्रह देख रहे हैं, किन ग्रहों के प्रभाव, मतलब उन ग्रहों पर किन किन ग्रहों का प्रभाव। आपने देख लिया कि साहब वो केंद्र में बैठा हुआ है या त्रिकोण में बैठा हुआ है, लेकिन मंगल से ग्रस्त है, सूर्य से, बुध की दशा है, त्रिकोण में बैठा है, सूर्य से, सूर्य के साथ बैठा है, सूर्य से मंगल से ग्रस्त है, शनि से ग्रस्त है, तो हम कहेंगे कि वो बुध पीड़ित हो गया। यानी वो बैठा तो अच्छे भाव में था, त्रिकोण में बैठा था, लेकिन उसके बावजूद वो सूर्य और शनि से ग्रस्त हो गया तो पीड़ित हो गया, तो उसके रिजल्ट्स गड़बड़ हो जाएंगे। यानी स्थिति अच्छी होने के बावजूद भी, ग्रह की स्थिति अच्छी थी कुंडली में, लेकिन वो अच्छी स्थिति होने के बावजूद भी चूंकि ग्रह पीड़ित हो गया दो या दो से अधिक ग्रहों से, ग्रह पीड़ित जब होगा जब दो या दो से अधिक ग्रहों से पीड़ित, दो या दो से अधिक अशुभ ग्रहों की दृष्टि हो या दो या दो से अधिक अशुभ ग्रहों के साथ युति, तभी ग्रह पीड़ित, तो ग्रह पीड़ित हो गया, या एक अशुभ ग्रह की दृष्टि है और साथ में छठे भाव के स्वामी के साथ बैठा है या आठवें भाव के स्वामी के साथ बैठा है तो भी पीड़ित हो गया दो ग्रहों से, तो दो या दो से अधिक ग्रहों से पीड़ित हो गया तो वो ग्रह रिजल्ट फिर उसके कम हो जाता। तो बुध जो अच्छे रिजल्ट देता त्रिकोण में बैठे होने के कारण उसके रिजल्ट्स अच्छे नहीं रहे। तो यह भी देखना आपको जरूरी है कि आप ये ना सोचे खाली कि ग्रह की स्थिति अच्छी है तो दशा में रिजल्ट भी अच्छे मिलेंगे। यह जरूर चेक कर लीजिए कि जिस ग्रह, जो ग्रह है वो किन किन ग्रहों के प्रभाव। तो ये जरूर देखना है कि जिस भी ग्रह की दशा है उसके लिए जो मैंने पॉइंट आपको बताए, नैसर्गिक रूप से शुभ है या अशुभ, मित्र है या शत्रु, कौन कौन है उसके, उसके स्वतंत्र कारकत्व क्या है, काल पुरुष की कुंडली में किन भावों का स्वामी है, जिस कुंडली को आप देख रहे हैं उसमें किन भावों का स्वामी है, किस स्थान में बैठा है और किन ग्रहों से द्रव, ये सब चीज आप देख लेंगे तो आपको परीक्षण करने में बहुत आसान। आज यहीं तक, इसके आगे फिर कुंडली देखते देखते हुए क्या क्या देखें वो मैं आपको अगले पार्ट में बताऊंगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक घोषणा मैं करना चाहूंगा कि हम लोग नवंबर से एडवांस astrology का बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं। जो लोग भी इंटरेस्टेड हो वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते। धन्यवाद। जय श्री।